एक हफ्चे दिन का लॉक्डाउन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अंदर उसको देखते वे लॉक्डाउन लगाना बहुत जरूरी हो गया था यह तरह से आखरी हथ्यार है कोरोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केसे बढ़ रहे थे यह आखरी हथ्यार इस्तिमाल करना ज़रूरी हो गया था लेकिन अभी भी करोना का कहर जारी है और करोना कम नहीं हो रहा तो इसलिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जनता के बीच में भी जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश की सबका मत यही है कि लॉकडाउन को भी और बढ़ाना चाहिए तो लॉकडाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह पांच पजे तक के लिए इस दौरान हमने देखा लॉकडाउन के दौरान की संक्रमन दर पॉजिटिविटी रेट जिसको कहते हैं ये लगबग 36-37% तक पहुँच गई है आज तक इतनी संक्रमन दर हमने दिल्ली में तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पे लेकिन 36-37% तक संक्रमन दर पहुँच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 29 पॉइंट कुछ आई है मैं ये नहीं कह रहा कि करोना खतम होने की दिशा में जा रहा है लेकिन ये अभी तथ्य हैं अभी और कुछ दिन देखना पड़ेगा हो सकता है बढ़ जाए हो सकता है कम हो लेकिन हम भगवान से प्राथना करते हैं कि करोना से हम लोगों को मुक्ती मिले पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी ज़्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी कमी महसूस हो रही है हमने दिल्ली की इस वक्त जरूरत 700 टन की है और हमें केंद्र सरकार से 480 टन एलोट हुई है कल 10 टन और एलोट किया केंद्र सरकार ने 490 टन अब दिल्ली को एलोट हुई है लेकिन ये पूरी एलोटमेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुँची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महमारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुँच रही है यह जो ऑक्सीजन की कमी है दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन पहुँच नहीं रही है जगे जगे से जो ऑक्सीजन आनी है यह एक बहुत बड़ा कारण है जो ऑक्सीजन की कमी जगे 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 अस्पतालों में महसूस हो रही है लेकिन हमारे ओफिसर्स हमारे सभी मंत्रीगन हमेरे सभी लोग रात रात भर पिछले कुछ दिनों में जब से ऑक्सिजन की कमी हुई है एक एक अस्पताल जहां जहां कमी है वहां सप्लाइर से, मैनिफेक्चरर से, ट्रक ड्राइवर से जो लेके आ रहा है उससे फोन करकर के कोशिश कर रहे हैं कि समय पे अस्पताल में पहुँचे मैं यह नहीं कहुँगा कि सारे कोशिशें कामयाब रही कई जगे फेल भी हुए हम लोग और कई जगे हम समय पे ऑक्सिजन पहुँचाने में हमारी टीम कामयाब भी हुई तो सबसे पहले तो मैं उनको जो रात रात भर काम करके और अस्पतालों तक oxygen पहुचाने की जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं उन सब का मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ कि इतने मुश्किल समय में इतनी मेहनत कर रहे हैं चुकि oxygen इतनी इस वक्त कीमती है इतनी कम है तो उसका management करना बहुत जरूरी है तो उसको management करने के लिए भी अब कल से ठोस कदम उठाना चालो किया हमने एक वो portal टाइप बनाया है और order जारी कर दिये गए हैं जिसमें हर दो दो घंटे में मैनिफेक्चरर से लेकर और अस्पताल तक एंड यूजर तक हर एक को दो दो घंटे के अंदर अपनी oxygen के position बतानी पड़ेगी कि मैनिफेक्चर को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे के अंदर कितने टुक उसके निकले सुप्रियर को बताना पढ़ेगा कि ट्रक हो उसके दिल्ली के अंदर दृली के तरफ जा रहे हैं अस्पतालों को बताना पढ़ेगा कि पिछले दो गौंते में कितनी इस्तेमाल हो गई कितनी गौंते की और बचे गई हैं ये सारी चीज़ पर diagnostic हैं और दोनों टीमे कैंडर सरकार और डिली सरकार अच्छे से मिलके काम कर रही है और कोषिश की जा रही है कि जो भी सप्लाइ्स आने में दिक्कतों को दूर किया जा सके हैं और मैं समझता हूं कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये बहुत ज़ादा अफरा तफरी का जो आलम है ये ठीक हो जाना चाहिए कल मैंने हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी और केंदर सरकार से तो मदद मिल रहे हैं और भी जहां से भी हम लोगों को अक्सीजन मिल सके अक्सीजन के टैंकर मिल सके कि पूरी देश से दुनिया भर से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कल देश के सभी मुख्यमंत्रियों को मैंने चिठ्थे लिखी है कि अगर आपके यहां आपके राज्ये में गॉर्मेंट में या किसी कंपनी में कोई ऑक्सीजन की पॉसिबिलिटी हो तो हमें ऑक्सीजन मोहिया कराईए ऑक्सीजन टैंकर मोहिया कराईए कुछ एक राज्यों के साथ बाचीद भी शुरू हुई है जब भी कुछ कॉंक्रीट नतीजे आएंगे मैं आपको जरूर बताऊंगा लेकिन बहुत जादा कठिन परिस्थिती है इन कठिन परिस्थितियों के अंदर सब मिलके काम कर रहे हैं मैं उमीद करता हूँ कि यह जो इतनी बड़ी अमर्जनसी क्रियेट हो गई है इससे हम लोगों को जल्द छुटकारा मिलेगा बहुत बहुत शुक्रिया